आप सभी को मेरा प्रणाम। मित्रों, herbal remedies a nature's treasure में आपका स्वागत है। आज एक ऐसी औषधि की चर्चा करेंगे जो आजकल की जो ज्वलंत समस्याएँ हैं उसके निराकरण में किस प्रकार से अपनी भूमिका निभा सकती है। साथियों, catamenial Epilepsy एक बहुत ही कॉमन समस्या बन गई है। Catamenial Epilepsy में क्या होता है कि इसके अंदर हार्मोन जब शरीर के अंदर चेंज होते हैं, मेंस्ट्रुअल हार्मोन जब चेंज होते हैं, जिसके कारण एपिलेप्सी डेवलप हो जाती है और उस एपिलेप्सी के कारण बहुत ज़्यादा समस्याएँ पैदा हो जाती हैं। जनरली क्या होता है कि फीमेल हार्मोन जब डिसरेगुलेट होते हैं और उन डिसरेगुलेशन के कारण एपिलेप्सी सीजर्स आने स्टार्ट हो जाते हैं और यह मेंस्ट्रुअल साइकिल के तीन चरण में ऐसा होता है। जैसे कि पुबर्टी में छोटी-छोटी बच्चियां होती हैं, उस एज में एपिलेप्टिक सीजर्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। Pregnancy के फेज़ में और मीनोपॉज के समय ये बहुत कॉमन समस्या होती है। तो उसके निराकरण के लिए आज जिस पौधे की चर्चा करने वाले हैं उसको Mazus pumilus कहते हैं या मालती झार कहते हैं और यह मेजेसी फैमिली का है। इसको जापानीज़ मेजस इसलिए कहते हैं, ये पहली बार ऑर्नामेंटेशन पर्पस से जापान से यूएस में इसको ट्रांसप्लांट किया गया और ये समस्त एशिया में पाया जाता है और पूर्ण, पूर्ण भारत में पाया जाता है। टॉनिक का एक कार्य करता है। पूरे प्लांट को आप डिकॉक्शन बना के सेवन कर सकते हैं, ग्रीन टी पी सकते हैं और यह टॉनिक का कार्य करता है। इसके पत्र का टेस्ट थोड़ा-थोड़ा ब्राह्मी जैसा भी होता है। कितना सुंदर इसका प्लांट है। इसके अंदर विटामिन ए, सी, ई के पाया जाता है, कैरोटीनॉइड्स, फ्लेवोनाइड्स, सैपोनिन्स, antioxidant का तो ये खजाना है। इसके अलावा इसमें micro minerals भी पाए जाते हैं, जिंक, मैंगनीज, कॉपर, सेलेनियम। ये क्या करते हैं कि शरीर की immunity को एनहांस करने में विशेष रोल इनका होता है। और अगर कभी बुखार हो जाए शरीर की वीकनेस के कारण, बदलते हुए मौसम के कारण, तो इसका आप डिकॉक्शन बना के भी दे सकते हैं या फीवर से भी हमारी सुरक्षा करता है। शरीर की कई बार क्या होता है कि मिनरल्स की कमी के कारण टाइफाइड की समस्या भी हो जाती है, रिकरेंट फीवर की समस्या भी हो जाती है। उसके लिए भी ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इसको आप डिकॉक्शन बनाइए और पी लीजिए। हर मौसम में ये अवेलेबल नहीं हो पाता है क्योंकि मुख्य रूप से यह पित्त के संबंध में अपना कार्य करता है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसको आप निकाल लीजिए, सुखा लीजिए और इसको पाउडर बना के रख लीजिए। फिर आप इसका डिकॉक्शन कभी भी बनाकर पी सकते हैं। यह मोटापे में भी अपना विशेष कार्य करता है। दिन में एक या दो बार अगर आप इसका ग्रीन टी बना के पियेंगे तो धीरे-धीरे मोटापे की समस्या का भी यह निराकरण करता है। यह अपना कार्य लीवर रेमिडिएशन के माध्यम से करता है। काफ़ी मात्रा में आप इसको अगर लेंगे तो भी यह सेफ़ है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होती है, इसको ले सकते हैं। साथियों, तीन प्रकार के कैंसर में भी इसका कार्य होता है। पित्त जनित कई बार क्या होता है, prostate कैंसर हो जाता है, lungs का कैंसर हो जाता है और liver कैंसर हो जाता है पित्त के कारण। तो उन तीनों प्रकार के कैंसर में बहुत अच्छा ये अपना कार्य करता है। इस प्रकार से यह फीमेल के हार्मोन रेगुलेशन को लेकर, liver के रेमिडिएशन को लेकर और उससे जुड़े हुए रिकरेंट फीवर को आसानी से ठीक करता है। ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं है, आप इसको डिकॉक्शन बनाकर, ग्रीन टी बनाकर पी सकते हैं। अच्छा होगा कि अगर आप इसमें शहद मिला लें। पूर्ण रूप से यह सेफ़ है और यह हृदय को भी मजबूती देने वाला होता है। एंटीऑक्सीडेंट इसका पोटेंशियल है। जानकारी आपको पसंद आए तो अपने साथियों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे नए प्लांट के साथ और हमें ज़रूर मैसेज करके भी बताइए ताकि आपके क्षेत्र में इस प्लांट को किस नाम से जाना जाए, किस नाम से जाना जाता है, ताकि यह ज्ञान जो है इसको हम संरक्षित कर सकें। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।